नमस्कार दोस्तों, CSC VLE help में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाला हूं, मैं बताने वाला हूं आपको स्पाइस मनी पोर्टल के बारे में कि स्पाइस मनी का रिटेलर या फिर सब डिस्ट्रीब्यूटरशिप आप कैसे लेंगे, साथ ही साथ कितनी लगेगी इसमें कॉस्टिंग और कितना मिलेगा कमीशन, कैसा दिखता है इसका डैशबोर्ड, सारी चीज़ें एक एक करके इन डिटेल्स में। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले बता दूं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इस रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस बेल का आइकन को भी दबा दे ताकि मैं जो भी वीडियोज़ लाऊं उनको नोटिफिकेशन जाता रहे सीधे आप तक। तो अब चलिए हम सीधे चलते हैं अब सब डिस्ट्रीब्यूटर के स्पाइस मनी के सब डिस्ट्रीब्यूटर वाले पोर्टल के बारे में। तो जैसे ही आप आईडी पासवर्ड के साथ लॉगिन करेंगे कुछ ऐसा दिखेगा आपको अपना डैशबोर्ड। ये है स्पाइस मनी के सब डिस्ट्रीब्यूटर का डैशबोर्ड और यहाँ पे सबसे पहले पहला ऑप्शन आपको मिल जाएगा डीएम मॉड्यूल। तो एज ए सब डिस्ट्रीब्यूटर आप काम करने के लिए आप सिंपल डीएम मॉड्यूल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपका सब डिस्ट्रीब्यूटर या डिस्ट्रीब्यूटर का मॉड्यूल का पूरा पेज ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे नीचे जो भी आपने ट्रांजैक्शन की है, आपके रिटेलर जो भी ट्रांजैक्शन की है, रिटेलर ने जो भी ट्रांजैक्शन करा है उनका कमीशन जो आपको यहाँ पे क्रेडिट हुआ है वो आपको दिख जाएगा कि आपको कितना कमीशन यहाँ पे मिल रहा है। इसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर मॉड्यूल में अगर आप जाएंगे तो यहाँ से आप एजेंट मैनेज कर सकते हैं, क्रेडिट स्टेटमेंट देख सकते हैं, एजेंट समरी वगैरह देख सकते हैं, सेल्फ अकाउंट स्टेटमेंट निकाल सकते हैं और रिटेल अकाउंट स्टेटमेंट भी यहाँ से निकाल सकते हैं। इसके बाद ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे आपको प्रोडक्ट सेल का, जहाँ पे प्रोडक्ट वाइज सेल्स की समरी आप यहाँ से निकाल सकते हैं और कौन-कौन सी सर्विस है उसके बारे में अगर देखना है, उसका रिपोर्ट अगर आपको चेक करना है कि किन-किन सर्विस की कितनी सेल्स हुई हैं तो वो आप यहाँ से जाके देख सकते हैं। और उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा अकाउंट का, जहाँ पे आप अकाउंट के अंदर में जो भी है एजेंट प्रोफाइल वगैरह, मार्कअप वगैरह सेट कर सकते हैं आप। और कमीशन क्या मिलेगा वो आप यहाँ पे कमीशन स्ट्रक्चर पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको कमीशन की डिटेल यहाँ पे आपको दिख जाएगी, ठीक है। इसके बाद मनी ट्रांसफ़र का ऑप्शन, यहाँ से जाके आप एज ए सब डिस्ट्रीब्यूटर आप एजेंट को ऑनबोर्ड यहाँ से कर पाएंगे, ठीक है। जैसे आप एजेंट ऑनबोर्डिंग पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरह से पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा और यहाँ पे राइट हैंड साइड में एजेंट वाले टैब में जाके आप न्यू एजेंट का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और जो भी आपने एजेंट रजिस्टर कर रखा है उनकी लिस्ट अगर आपको चेक करनी है तो एजेंट ऑनबोर्डिंग में जाके आप उनकी लिस्ट वगैरह यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद ट्रांजैक्शन हिस्ट्री मिल जाएगी यहाँ से। उसके बाद अननोन ट्रांजैक्शन स्टेटस आपको यहाँ से मिल जाएगा। टीडीएस वगैरह के लिए आप यहाँ से सर्टिफिकेट वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद भी बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे एक एक करके हैं, ठीक है। और इसको स्क्रॉल करके थोड़ा सा अगर नीचे चले जाएंगे तो आपको यहाँ पे पेज पे जो भी वर्किंग मेनू है वो सब एक एक करके यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। अगर आप मोबाइल रिचार्ज करना चाहते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट करना चाहते हैं, डीटीएच वगैरह का यूज़ करना चाहते हैं सर्विस का, तो आप यहाँ से आराम से कर सकते हैं। अब यहाँ पे दो तीन ऑप्शन नए हैं जो यहाँ पे है, एक अधिकारी वैक्सीनेशन बोल के, ठीक है। तो यहाँ से एज ए स्पाइस मनी अधिकारी आपके वैक्सीनेशन में क्या रोल होंगी ये पूरी यहाँ पे डिफाइन है और उसका सर्टिफिकेट वगैरह भी सारा कुछ यहाँ पे है, नोटिफिकेशन वगैरह सब कुछ यहाँ पे है। और यहाँ पे जनता वैक्सीनेशन, तो अगर आपके पास कोई आपके सेंटर पे कोई आता है वैक्सीनेशन के लिए रजिस्ट्रेशन करने के लिए, तो आप यहाँ पे क्लिक करके डायरेक्टली कोविन ऐप पे चले जाएंगे और वहाँ से जाके आप वैक्सीनेशन के लिए उनका रजिस्ट्रेशन वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक बड़ा बाज़ार बोल के आया है स्पाइस मनी में नया, तो यहाँ से जाके आप बड़ा बाज़ार का रिसेंटली लॉन्च होने वाला है, तो उसके बारे में आप यहाँ पे जान सकते हैं, ठीक है। तो ओवरऑल यही है इनका डैशबोर्ड। अब बात कर लेते हैं रिटेलर की, तो यहाँ पे रिटेलर आईडी कॉस्टिंग है एक सौ एक रुपये, यानी अगर आपको रिटेलर बनना है तो आपको एक सौ एक रुपये पेमेंट करने होंगे और पेमेंट आपको आईडी एक्टिवेशन के बाद करना है। तो यहाँ पे रिस्क आपका मिनिमम है। साथ ही साथ इसमें सपोर्ट आपको काफ़ी बेहतर मिलेगा, हंड्रेड परसेंट आपको सपोर्ट मिलेगा। यदि आप सपोर्ट से परेशान हैं तो भी आप इसके बारे में ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पे फाइव अकाउंट आप ऐड कर सकते हैं मूव टू बैंक करने के लिए, और जब भी आप मूव टू बैंक करेंगे जो आपका वैलेट में अमाउंट है उस पर, तो आपको तीन रुपये का केवल चार्ज देना होगा। आगे बात कर लेते हैं हम ए ई पी एस के कमीशन की, तो यहाँ पे रिटेलर के लिए तीन ऑप्शन अवेलेबल है कमीशन के, ए ई पी एस कमीशन के लिए, plan A, plan B, plan C. तो अपने हिसाब और सहूलियत के हिसाब से आप कोई भी प्लान चूज़ कर सकते हैं। जिस अमाउंट का ज़्यादा ट्रांजेक्शन आपके वहाँ पे होता है, कौन से स्लैब में उसका कमीशन ज़्यादा मिलता है, उस स्लैब को आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। बात करते हैं कॉस्टिंग की, तो यहाँ पे रिटेलर आईडी कॉस्टिंग है एक सौ एक रुपये, यानी अगर आपको रिटेलर बनना है तो एक सौ एक रुपये पेमेंट करना होगा। वहीं अगर आप सब डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेना चाहते हैं और बिजनेस करना चाहते हैं तो वहाँ पे आपको दो हज़ार रुपये पेमेंट करने होंगे और साथ ही साथ यहाँ पे दस आपको A P S retailer I D भी मिलेगी। और इसके अलावा अगर ज़्यादा कुछ जानना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं, समझना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। इस नंबर पे कॉल करके जो भी कुछ आप जानना, पूछना, समझना है, जान पूछ समझ सकते हैं। फिर आपको जमता है तो आप ये पोर्टल ले सकते हैं। दोस्तों ये रहा मेरा एक छोटा सा वीडियो स्पाइस मनी पोर्टल के ऊपर। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा, पसंद आएगा तो प्लीज़ से लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए have a nice day. जय हिंद, जय भारत।